बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ saadia sohail, आपकी दोस्त, आपकी हमदर्द। अच्छा, मुझे जो ज़्यादातर फरमाइशें आती हैं वो आता है मेरी ज़िंदगी के वाक़यात की, ज़्यादा लोग इंटरेस्टिंगली सुनते हैं। अच्छा, आज मैं आपसे शेयर करती हूँ अपने नेबर्स की एक स्टोरी थी, एक एक्सपीरियंस हुआ था मुझे, मैं वो आपके साथ शेयर करती हूँ। आ, हम कैंट में रहते थे तो हमारा एक छोटा सा ऐसा एरिया था जिसमें हमारे घर साथ साथ और बीच में बड़ा ग्राउंड था। तो हम लोगों का एक दूसरे से बहुत था। आज है ना कि आपको सेकंड घर का पता नहीं होता कि नेबर कौन रह रहा है, लेकिन हम लोगों का जो बचपन या वो स्कूल एज गुजरी है वो ऐसे लोगों में गुजरी है कि हम एक दूसरे का पता, खाने एक्सचेंज हो रहे हैं और एक दूसरे से बड़ा प्यार और मोहब्बत और सारा। तो वो ऐसे था, हमारे साथ वाले घर में मेरी एक फैमिली जो थी, जिन लोगों से बहुत प्यार मोहब्बत था, उनकी एक बहन थी जिन्हें हम नाजी बाजी कहते थे। तो मैं अपने घर से निकली अपनी दूसरी नेबर के घर जाने के लिए, और हमारे घर के पीछे एक बहुत मशहूर ज़माना, हाँ ये मैं कैसे भूल गई आपसे बताना, चलो मैं अब शेयर करती हूँ। और उस बाग के तो इतने किस्से हैं, जो लोग कैंट के रिहायशी हैं ना वो ज़रूर जानते हैं कि हमारा जो लाहौर कैंट है आ, उसका गोल बाग, गोल बाग अपने वक्त का मशहूर ज़माना और आज भी है। उसके अंदर बड़ी कदीम लाइब्रेरी है। और वो हमारा जो घर थे वो गोल बाग हमारी घरों की बैक उसकी साइड पे थी, और एक गली जाती थी जो उसका दरवाज़ा गोल बाग में खुलता था। अच्छा, वहाँ लोग दिन में दोपहर में भी गुज़रते हुए ज़रा घबराया करते थे। अच्छा, अब रात को मैं निकली अपनी दूसरी नेबर के घर जाने के लिए, मैंने देखा सामने से नाजी बाजी निकली हैं और मैंने उनको बड़ा सलाम दुआ किया, और वो बड़ी खुश मिजाज और बड़ी अच्छी तबीयत के मालिक थी। बाकी अभी मुझे कुछ दिन पहले पता चला कि उनका इंतकाल हो गया। अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह दे, उनके दर्जात बुलंद करे। तो आ, क्या उन्होंने आ, उनको देखा तो उन्होंने बड़े, मैंने उनको मुस्कुरा के बड़ा सलाम किया कि बाजी कैसी हैं, तो उन्होंने मुझे देखा, बड़ा सीरियस लुक देखे ना, तो वो मुझे सीधा चली उस गली में चली गई। और वो गली बिल्कुल सुनसान होती है, उसका जो दरवाज़ा है उस ग्राउंड में खुलता था और वहाँ कोई दिन का तसव्वुर नहीं कर सकता, ये तो रात का टाइम था। अब मैं बड़ी परेशान कि ये क्या मामला है, ये क्यों गई हैं, और उन्होंने मुझे कोई रिस्पॉन्ड भी नहीं किया।
जब मैं अपनी इस नेबर के घर से निकली तो मैं सीधा ना उनके घर चली गई। आ, मैंने कहा कि नहीं, मैं जो है ना आ, उनके घर जाती हूँ और पूछती हूँ कि कहाँ गई हैं। उनकी छोटी जो बहन थी शीरी, वो मेरी दोस्त है, बड़ी प्यारी, आज भी है। आ, तो मैं उनसे पूछूँ कि कहाँ गई बाजी। मैं गई उसके घर, मैंने आ, उसको सलाम दुआ हुआ, मैंने कहा नाज़ी बाजी किधर गई हैं? और वो इस तरह ग्राउंड में जा रही थी और मैंने उनको आवाज़ दी है, <clears throat> उन्होंने मुझे रिस्पॉन्स भी रिस्पॉन्ड भी नहीं किया। अब वो सीधा चली गई गली में, रात को इस तरह वहाँ कहाँ गई हैं? तो बड़ी परेशानी वाली बात थी ये। तो इतने में वो कहती हैं क्या बात कर रही हो, नाज़ी बाजी तो कमरे में बैठी हैं। जब मैं अंदर कमरे में गई तो नाज़ी बाजी बैठी हुई थी। तो मतलब एक उस हमारे एरिया में एक ऐसी चीज़ थी जो मुख्तलिफ़ शक्लें इख्तियार करके किसी को किसी शक्ल में, किसी को किसी शक्ल में नज़र आती होती थी। तो वो मेरा ये तजर्बा और उसके बाद इस तरह के वाक़यात की एक सीरियल है। और हमारा एक बहुत मशहूर गोल बाग से वाक़या है, वहाँ आपने शायद कभी सुना हो, बहुत कम लोगों ने वैसे सरकटों के हवाले से सुना। सरकटा भी जन्नात की एक मखलूक होती है। उसकी खसूसियत ये होती है कि उनका सर कटा होता है, सर उनके हाथ में होता है और वो हाथ बोल रहा, मुंह बोल रहा होता है कि मेरा सर जोड़ दो। अच्छा, ये वाक़यात एक के साथ उस बाग में नहीं आए कि मैं कहूँ मेरे साथ आया, मेरे कज़न के साथ आया था, लेकिन एक के साथ नहीं आए। बहुत से लोगों ने वहाँ ये एक्सपीरियंस किया था। वो इंशाअल्लाह अगले वाक़े की नशिस्त में मैं आपको ज़रूर सुनाऊंगी और इस तरह के और वाक़यात के साथ आपसे मिलती रहूँगी। अपना ख़्याल रखिए, अपने रब से राब्ता कायम कीजिए और दुआओं में मुझे भी याद रखिए। बहुत शुक्रिया।